बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to all of you in my YouTube channel. एक नई और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। अगर आप पाकिस्तान में हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं और गल्फ़ कंट्रीज़ में मुकीम हैं, जिनमें सऊदी अरब, कतर, यूएई, बहरीन, ओमान और कुवैत शामिल हैं, और आप गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या ज्वेलरी ख़रीदना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव हो सकती है। पाकिस्तान में ज्वेलर लोगों के साथ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से चार्जेस के नाम पर रकम बटोरते हैं, जिनका अक्सर हमें इल्म ही नहीं होता, और बदले में नाकिस गोल्ड जैसा कि 18 कैरेट को 22 कैरेट के नाम पर और 22 कैरेट को 24 कैरेट के नाम पर बेचा जाता है। इसलिए गल्फ़ ममालिक में मुकीम पाकिस्तानी गल्फ़ ममालिक से ही गोल्ड लेने को तरजीह देते हैं। वीडियो को मज़ीद देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर आप गोल्ड ख़रीदना या बेचना का इरादा रखते हैं तो आपको चंद बुनियादी चीज़ों का इल्म होना चाहिए ताकि आप ज्वेलर से धोखा ना खा सकें। वीडियो के अहम नुकात में गोल्ड की अकसाम, gold purity chart, gold purity as per carat और गोल्ड की कीमत और वज़न को कैसे कैलकुलेट करना है शामिल हैं। तो आइए सबसे पहले टाइप्स ऑफ गोल्ड पर बात करते हैं। दो अकसाम का गोल्ड होता है, नंबर एक पीस गोल्ड और नंबर दो पठोर गोल्ड। पीस गोल्ड मुकम्मल खालिस गोल्ड होता है, जैसे कि 24 कैरेट गोल्ड में 99.9% प्योर गोल्ड होता है और ये ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट के लिए इस्तेमाल होता है। और इसे आम तौर पर आप मार्केट में बिस्किट की शक्ल में देखते हैं और लोग ख़रीद कर अपने पास रख लेते हैं, जैसा कि 10 tola के बिस्किट मार्केट में दस्तयाब हैं। दुनिया में इस वक्त स्विट्ज़रलैंड, सिंगापुर और मलेशिया gold purity में सरफहरिस्त हैं, जबकि गल्फ़ ममालिक सऊदी अरब, यूएई, कतर, बहरीन, ओमान और कुवैत से भी आप बेहतर गोल्ड ख़रीद सकते हैं। पठोर गोल्ड वो होता है जो बार बार रिसाइकल करके पिघलाया गया होता है और फिर वो ज्वेलरी की तैयारी में इस्तेमाल करके इससे ज़ेवरात बनाए जाते हैं। 22 कैरेट के गोल्ड में आम तौर पर अच्छी तरह से इसको पिघला कर और मुख्तलिफ़ धातुओं का इस्तेमाल करके ज्वेलरी बनाई जाती है। आइए अब आपको gold purity chart के बारे में बताते हैं कि एक कैरेट से लेकर 24 कैरेट तक की ज्वेलरी में कितना खालिस सोना इस्तेमाल होता है। सबसे पहले बात करते हैं 24 कैरेट की, जो कि खालिस सोना होता है और ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट में इस्तेमाल होता है और लोग इसे अपने पास बिस्किट की शक्ल में महफूज रखते हैं। इसमें 99.9% प्योर गोल्ड होता है। 23 कैरेट में 96% प्योर गोल्ड होता है, 22 कैरेट में 91.7%, 21 कैरेट में 88%, 20 कैरेट में 83 और 19 कैरेट में 79% प्योर गोल्ड होता है।
अट्ठारह कैरेट में seventy five percent pure gold होता है, सत्रह कैरेट में सेवेंटी वन परसेंट, सोलह कैरेट में सिक्सटी सेवन परसेंट, पंद्रह कैरेट में सिक्सटी थ्री परसेंट, चौदह कैरेट में fifty eight point three percent, तेरह कैरेट में फिफ्टी फोर परसेंट, बारह कैरेट में फिफ्टी परसेंट और ग्यारह कैरेट में फोर्टी सिक्स परसेंट होता है। दस कैरेट में forty one point seven percent, nine carat में thirty seven point five, eight carat में थर्टी थ्री, सेवन में ट्वेंटी नाइन, सिक्स कैरेट में ट्वेंटी फाइव, फाइव कैरेट में ट्वेंटी वन, फोर कैरेट में सेवनटीन, थ्री कैरेट में थर्टीन परसेंट, टू कैरेट में एट परसेंट और वन कैरेट में फोर परसेंट प्योर गोल्ड होता है। आइए अब आपको बताते हैं कि ज्वेलरी की तैयारी में कौन कौन से कैरेट का गोल्ड इस्तेमाल होता है। चौबीस कैरेट जो है वो मुकम्मल खालिस होता है और इसका जो कोड है वो ट्रिपल नाइन है। बाईस कैरेट जैसा कि आपको पहले चार्ट में भी बताया ninety one point seven percent pure gold होता है इसमें और ये नौ सौ सोलह और नौ सौ सत्रह नंबर जो है वो इस्तेमाल किया जाता है इसके लिए। अठारह कैरेट के लिए सात सौ पचास, चौदह कैरेट के लिए five eighty three, five eighty five, बारह कैरेट के लिए पाँच सौ, दस कैरेट के लिए चार सौ सोलह, चार सौ सत्रह और नौ कैरेट के लिए तीन सौ पचहत्तर जो है वो इसका कोड है।
अब आखिर में सबसे अहम पॉइंट की तरफ आते हैं कि गोल्ड ख़रीदते वक्त आपको गोल्ड के प्राइस और वज़न को कैसे कैलकुलेट करना है और ज्वेलर जो है किस तरह आपको कीमत और वज़न में धोखा देकर रकम बटोरता है। तो सबसे पहले आपको गोल्ड के बेसिक वेट्स के बारे में बताते हैं। एक औंस जो है वो इकतीस ग्राम और सौ मिली होते हैं। एक तोले में ग्यारह ग्राम और छः सौ चौंसठ मिली होते हैं। एक tola बारह माशा के बराबर है। एक माशा जो है वो आठ रत्ती होती हैं। एक तोले में छियानवे रत्ती होती हैं और एक माशा बराबर है zero point nine seven two gram के। एक रत्ती बराबर है zero point one eight two gram या वन पॉइंट सेवन फाइव ग्राम। तो नीचे आपको समझाने के लिए मैंने लिखा भी है कि जिस तरह एक माशा में zero point nine seven two gram है तो मल्टीप्लाई बारह माशा के, तो एक तोले में बारह माशा होते हैं तो is equal to one tola जो है वो ग्यारह अशारिया छः सौ चौंसठ, मतलब ग्यारह ग्राम और छः सौ चौंसठ मिली। आइए अब आपको वैल्यू ऑफ कैरेट और रत्ती के बारे में बताते हैं। एक ग्राम बराबर है हज़ार मिलीग्राम के, दो सौ मिलीग्राम बराबर है एक कैरेट के, one eighty two point two five milligram बराबर है एक रत्ती के और एक रत्ती बराबर है ज़ीरो पॉइंट नाइन वन कैरेट के। इसी तरह एक छटांक पाँच तोले के बराबर है, एक पाव में चार छटांक होते हैं और एक के जी में चार पाव होते हैं। अब आपको बताते हैं कि tola से क्या बनता है। What stand for tola. Tola पैमाइश की एक इकाई है जिससे बनता है टीचिंग ऑफ लैंग्वेज आर्ट। अब आखिर में गोल्ड के सबसे अहम पॉइंट प्राइस कैलकुलेशन पे बात करते हैं। आपने गोल्ड ख़रीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखना है, ज्वेलर
गोल्ड ख़रीदते वक्त आपके कौन से चार्जेस ऐड करता है और आप जब गोल्ड बेचने जाते हैं तो कौन से चार्जेस ऐड नहीं करता जिसका आपको नुकसान उठाना पड़ता है। प्राइस कैलकुलेशन में सबसे पहले gold rate per gram, making charges, polish charges और जीएसटी तीन percent on total value of purchase जो गोल्ड है उसके ऊपर है।
ये आपके सामने एक एग्जांपल है कि बाय करते वक्त किन चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो आपने उस दिन की करंट प्राइस जो है वो पर ग्राम देखनी है, plus making charges per gram multiply weight of gold. अगर आप पाँच ग्राम गोल्ड फ़र्ज़ करें परचेज़ करते हैं तो दो सौ रियाल अगर प्राइस है प्लस मेकिंग चार्जेस जो है टेन रियाल पर ग्राम है, तो मल्टीप्लाई जो आपका पाँच ग्राम वेट है तो ये दो सौ दस रियाल या दिरहम या जो भी है आपकी करेंसी के हिसाब से, तो पाँच ग्राम का रेट एक हज़ार पचास, तो फाइनल आपकी प्राइस जो है एक हज़ार पचास जो है वो कतरी रियाल या सऊदी रियाल या दिरहम, ओमानी रियाल, बहरीनी दिनार या कुवैती दिनार हो सकती है। इसके अलावा कुछ गल्फ़ ममालिक में मेकिंग चार्जेस पर ग्राम की बजाय total value of purchase gold के ऊपर टेन परसेंट चार्जेस वसूल किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप वन थाउजेंड रियाल का पाँच ग्राम गोल्ड लेते हैं तो आपको वन हंड्रेड रियाल चार्जेस देने होंगे टेन परसेंट।
अगर आप पाकिस्तान से गोल्ड बाय कर रहे हैं तो वहाँ पे मुख्तलिफ़ चार्जेस जैसा कि मज़दूरी, पॉलिश चार्जेस और टैक्स के नाम पे पैसे वसूल किए जाते हैं, तो आपने काफ़ी एहतियात करनी है और ये चीज़ें ज़हन में रखनी है। फ़र्ज़ करें कि अगर एक ग्राम का रेट दो हज़ार सात सौ पैंतीस है और आप nine point six gram gold buy करना चाहते हैं तो उसकी प्राइस छब्बीस हज़ार दो सौ छप्पन होगी। अब छब्बीस हज़ार दो सौ छप्पन के टेन परसेंट चार्जेस दो हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये बनते हैं। इस तरह टोटल प्राइस अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इक्यासी अशारिया साठ रुपये हो गई। अब total value of purchase gold के ऊपर तीन परसेंट टैक्स जो है वो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ इक्यासी अशारिया साठ पर आठ सौ छियासठ अशारिया चवालीस टैक्स बनता है। तो इस तरह टोटल प्राइस उनतीस हज़ार सात सौ अड़तालीस अशारिया सिफर चार हुई। इसके अलावा जब आप गोल्ड बेचने जाते हैं तो एग्जांपल वन और टू में बताए गए तमाम चार्जेस ज्वेलर ऐड नहीं करता और आपको सिर्फ उस दिन के करंट गोल्ड प्राइस पर ग्राम के ऊपर आपसे गोल्ड लेकर आपको उसके मुताबिक पैसे दे देता है। नतीजतन आपको मेकिंग चार्जेस की मद में नुकसान उठाना पड़ता है। उम्मीद है ये डिटेल्ड वीडियो आपको पसंद आई होगी। आखिर में मेरी तमाम पाकिस्तानियों के लिए दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खुशियाँ दे और आपकी ज़िंदगी के सारे गम मिटा दे, आमीन। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि गोल्ड और करेंसी रेट से मुतल्लिक ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।